हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये जो RO का पेपर हुआ है अभी 20 सितंबर को, उसी की ये जीएस की की मैं पहले डाल चुकी हूँ और आज ये hindi की की डाल रही हूँ। तो जिन लोगों ने जीएस वाले आंसर्स अपने नहीं मैच किए हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं और अपने क्वेश्चंस के जो आंसर है वो मैच कर सकते हैं। और अवश्य बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपने कितना स्कोर किया। और आज ये hindi की सीरीज डिस्कस कर रही हूँ, hindi में भी आप बताइएगा कि आपका कितना सही हुआ है, hindi की आंसर की है। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरे पास किसी बंदे का ये पेपर है तो उसी को शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इसमें क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? तो लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है बताया जा रहा है भारती, रमा, इंदिरा, कमला, ये तीनों लक्ष्मी के पर्यायवाची हैं। भारती इसमें लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे अगर बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है? किसकी बात कर रहे हैं? कपड़ा का पर्यायवाची। तो कपड़ा के पर्यायवाची ये तीनों होते हैं, वसन भी होता है, पट भी होता है और ये वस्त्र भी होता है, पर बासन नहीं होता है। तो बासन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न अगर हम देखें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? किसकी बात करी जा रही है? मेघ का पर्यायवाची। तो मेघ का पर्यायवाची यहाँ पर पयोधर है, जलधर भी है, बारिधर भी है, लेकिन दामोदर नहीं है। तो ये दामोदर इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आविर्भूत का सही विलोम शब्द है। तो सही विलोम शब्द क्या है? अनास्था, अनेकता, तिरुभूत या अनावृत्ति। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा तिरोभूत। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर फाइव, क्षणिक का सही शब्द क्या है? सही विलोम शब्द क्या है? तो क्षणिक का होता है शाश्वत, बी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अग्रज का विलोम शब्द क्या होता है? तो अग्रज का अगर विलोम शब्द देखेंगे तो अग्रज का होता है अनुज। अगला प्रश्न है, विलोम शब्दों के सही की दृष्टि से इनमें से कौन सा युग्म गलत है? तो अगर देखेंगे बाकी सारे सही हैं, लेकिन अमिति और परिमिति ये रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी एग्जाम में आया हुआ है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें से कौन सा एक युग्म गलत है? अक्सर कर नहीं और गलत ही पूछे जाते हैं, क्योंकि hindi को थोड़ा टफ कैसे बनाया जाएगा, तो ऐसे ही इसको थोड़ा सा कर सकते हैं। तो अगर हम बात करेंगे, ये वही सेम क्वेश्चन है, रिपीट हो गया है, तो इसका अमित और परिमित। अगला प्रश्न हम देखेंगे, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि में से कौन सा एक युग्म गलत है? तो अगर गलत की बात करते हैं तो इसमें देखेंगे ऑप्शन डी अनुचर और परिचर। विलोम शब्द की दृष्टि से गलत युग्म की बात कर रहे हैं, किसकी? गलत युग्म की। मौन का मुखर होता है, बर्बर का सभ्य होता है, शानदार का शर्मनाक होता है। अगल अगला देखेंगे, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो चिन्ह, विवर्त, अनुग्रहित और विग्रहित। अनुग्रहित ऐसे नहीं होता है, ऐसे होता है, विरहिणी ऐसे होता है, तो ये दोनों तो सारे गलत हैं और शुद्ध दृष्टि केवल एक ही है। शुद्ध शब्द कौन सा है? चिन्ह। अगला प्रश्न अगर देखेंगे, शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो शुद्ध वर्तनी वाले चयन का अगर हम शब्द का चयन करते हैं तो ज्योत्सना होता है, ऐसे इसको लिखा जाता है। अगला प्रश्न है, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? देखिए यहाँ पर बात कर रहे हैं अशुद्ध की, अगर अशुद्ध देखेंगे तो कौन सा है? कोमलांगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य है, वह कौन सा है? तो शुद्ध वाक्य की अगर हम बात करेंगे, बाकी सारा आप पढ़ेंगे देखेंगे पहला ही ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है। किसकी बात करी जा रही है? एक वाक्य अशुद्ध है। अशुद्ध अगर हम वाक्य की बात करते हैं और इसमें देखते हैं, मोहन गेहूं पिसवाने चक्की पर गया था। ऑब्वियस सी बात है, गेहूं पिसवाने के लिए कहाँ जाएगा? चक्की पर ही जाएगा, तो एक्स्ट्रा शब्द इसमें एडिट किया गया है। अगला प्रश्न है, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा हो। कितनी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है और हर आई थिंक ये अक्सर कर पूछा ही जाता है। तो ये हो जाता है अजात शत्रु। क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु नहीं हो, तो अजात शत्रु। अगला है, खोज करने वाला इस वाक्यांश के लिए शब्द है। खोज करने वाले को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं अन्वेषक, अन्वेषक कहते हैं इसको। अगला प्रश्न है सिक्सटीन, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं सुग्रीव। ये सब बहुत ही आसान है, ये तो एग्जाम में बहुत बार पहले भी पूछे जा चुके हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है। जिन लोगों ने हिंदी के अगर पुराने पेपर्स को भी पढ़ लिया होगा और देख लिया होगा तो मुझे लगता होगा वो फिफ्टी के अब तो इसे कर ही ले जाएंगे। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके उसे क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अतीन्द्रिय, ठीक है ना। जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो वो होता है जितेंद्रिय, और जिसने इंद्रियों का अनुभव ना कर सके वो होता है अतीन्द्रिय। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एटीन, वाक्यांशों और उनके लिए प्रयुक्त शब्दों को निम्नलिखित युग्म में से सही युग्म का चयन करना है। किसका चयन करना है? सही युग्म का। तो सारे आप पढ़ेंगे, इसमें आंसर आप सही पाएंगे। लौट कर आया हुआ प्रत्यागत कहते हैं इसे, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? इन चारों को अगर देखेंगे तत्सम शब्द कौन सा हो जाएगा? ओष्ठ आपका तत्सम शब्द हो जाएगा। परिवाह का तत्सम क्या होता है? परिवाह का तत्सम होता है प्रतिपदा। क्या होता है? प्रतिपदा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित तत्सम शब्दों तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म है। तो इनका संगत युग्म होता है पर्यक और पलंग, ना कि ये। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है, तो कौन सा तद्भव शब्द है? अगर बात करेंगे तो वो है आंसू, ना कि तद तत्सम की बात करी जा रही, तो तद्भव है आंसू। अगला प्रश्न है कपित्थ का तद्भव क्या होता है, मतलब क्या शब्द है इसका? तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, कपित्थ का होता है कैथा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? अगर गुणवाचक विशेषण की बात करेंगे तो गुणवाचक विशेषण क्या होता है? उचित, गुचित, ये गुणवाचक विशेषण है। निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? तो नहीं बना है श्रीमान, श्रीमान जो है वो संज्ञा से नहीं बना है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है? यही पार्ट थोड़ा विशेषण और विशेष वाला थोड़ा टफ होता है बच्चों के लिए, इसी में दिक्कत आती है, बाकी बहुत सारे इजी क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर हम बात करेंगे, इसमें दिया है परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र है, यही इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है सत्ताईस, सत्ताईस में थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि सौर शब्द किस मूल विशेषण से बना है। कई जगहों पर इसके लिए सूर्य और कई जगह पर सूर्य और कई जगह पे ये वाला सूर्य से उपयोग किया जा रहा है। तो इसमें शायद ए और देखा जाएगा तो अगर ए और सी में मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में क्या सही होगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? तो अगर विशेषण की हम बात करेंगे तो विशेषण है आग्नेय। कौन सा शब्द है विशेषण? आग्नेय। अगले प्रश्न की अगर बात करें 29 की, आकाश का पर्यायवाची शब्द है। आकाश का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? शून्य होता है। अगला प्रश्न है सोना का पर्यायवाची कनक होता है। ये तो बहुत आसान सा है, कई बार एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं। उसके प्राण पखेरु उड़ गए, इस वाक्य में पखेरु शब्द का पर्यायवाची क्या है? पखेरु शब्द का पर्यायवाची है पक्षी। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है? चंद्रमा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? सुधाधर चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है। सुधाकर होता है पर सुधाधर नहीं है, इसीलिए सिमिलर शब्द या चीजें ऐसी दे देते हैं ताकि थोड़ा सा कंफ्यूजन रहे। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द माता का पर्यायवाची नहीं है? किसकी बात करी जा रही है? माता के पर्यायवाची की बात की जा रही है। अंबु इसमें माता का पर्यायवाची नहीं है। भौतिक का विलोम शब्द क्या होता है? ऑब्वियसली आध्यात्मिक होता है। अगला प्रश्न है प्राची शब्द का विपरीत विपरीतार्थक क्या होता है? तो प्राची शब्द का होता है, अगर हम बात करेंगे प्रतीची, क्या होता है? ऑप्शन बी इसका सही होगा और होगा प्रतीची। समष्टि का विलोम शब्द क्या होता है? समष्टि का होता है व्यष्टि, तो ये बी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न की अगर हम बात करें और देखेंगे निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, तो वो युग्म कौन सा गलत है? वो है आग्रह और सॉरी आग्रह और विग्रह। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, आग्रह और विग्रह। अगला प्रश्न है, विलोम शब्द की दृष्टि से इनमें कौन से युग्म सही है? तो अगर हम बात करें, ये बिल्कुल सही है, इप्सित और अभीप्सित, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी शब्द का चयन करें। तो इसमें शुद्ध वर्तनी शब्द का चयन हो जाएगा दैदीप्यमान, ये बिल्कुल सही आंसर है। निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, क्या है इसमें अशुद्ध वर्तनी वाला? पौराणिक। ये पौराणिक नहीं होता है, पौराणिक होता है, तो ये इसमें अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न अगर हम देखें, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य शुद्ध वाक्य है तो कौन सा वाक्य शुद्ध है? इसमें यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है। ऑप्शन सी इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, वह जिस इसके बावजूद भी इसमें हिंदी लिखने में बहुत भूल हो जाती है। ऐसे करके आप इसको जब देखेंगे तो इसमें आपका आंसर जो सही होगा वो होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अगर हम 43 क्वेश्चन की बात करते हैं, अशुद्ध वाक्य की बात कर रहे हैं, तो इसमें हो जाएगा दे, देश की वर्तमान मौजूदा हालत ठीक नहीं है। दोनों चीज़ें एक ही जगह पर कही गई हैं, तो ये बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, क्योंकि वर्तमान और मौजूदा एक साथ चीज़ें नहीं हो सकती हैं। अगला प्रश्न है, परंपरा से चली आ रही बात के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द कौन सा होता है? परंपरा से चली आ रही बात के लिए होता है अनुश्रुति। कौन सा शब्द होता है? अगर हम देखेंगे प्रति प्रतिश्रुति और प्रतिश्रुति के बाद अगर हम बात करेंगे ब्याज स्तुति और अनुलोम, तो ये अनुश्रुति इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जिसके पास कुछ ना हो, इसके लिए एक शब्द क्या है? वो होता है अंकिचन। श्वेत से उत्पन्न होने वाला वाक्य के लिए वाक्यांश क्या है? स्वेदज। ये इसके लिए ए ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। 47 की अगर हम बात करते हैं कि 47 में आंसर क्या है, तो 47 का बी आंसर, जिसका विवाह ना हुआ हो, ये ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निवार प्रयुक्त किया जाता है। दुर्निवार किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? ये किया जाता है, अगर हम देखेंगे 48 के लिए, तो 48 का जिसे दूर करना कठिन हो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है कौन सा है? दही है, जीर्ण है, क्या है? तो जीर्ण इसका सही आंसर हो जाएगा। अगन का तत्सम रूप क्या होता है? अगन का तत्सम रूप होता है अग्रहायन, अग्रहायण ये होता है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो तद्भव को अगर हम देखेंगे तो देखेंगे चौदह इसमें सही आंसर है, मतलब ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द क्या है? तो ये सेम रिपीट ही हो गया है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। 52 का देखेंगे, अगर अभ्यंतर की बात कर रहे हैं तो अभ्यंतर का तद्भव होता है भीतर। अगला प्रश्न है, करपट का तद्भव क्या होता है? करपट का होता है कपड़ा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। वह बहुत खाता है, इस वाक्यांश में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? तो अगर देखा जाएगा इसमें एक विशेषण है अनिश्चित परिमाण वाचक विशेषण, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न अगर देखेंगे, निम्नलिखित वाक्य वाक्यों में से वह वाक्य चुनिए जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किया गया हो। तो गुणवाचक का विशेषण जो है उसका अगर प्रयोग की हम बात करते हैं तो हो जाएगा नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। अगला प्रश्न देखेंगे, सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल शब्द क्या है? चंचल शब्द जो है वो है गुणवाचक विशेषण। अगला है मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? तो वो बना है मानस से। अगला प्रश्न है चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द क्या है यह शब्द कौन सा है? तो वो है चरित्र। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द क्या है? तो इसका सही पर्यायवाची शब्द है, अगर देखेंगे समालोचन, इसका सही शब्द है समालोचन। अगले की अगर हम बात करते हैं, बिजली का पर्यायवाची है। वैसे बिजली का पर्यायवाची चमक है, बाकी सारे भी दिए गए हैं, सिमिलर दामिनी, सौ दामिनी तो नहीं पता, दामिनी तो बिजली का है और प्रकाश, तो इसमें ऑप्शन ए इसमें सही आंसर हो जाएगा। तो ये पूरा वीडियो था जो मैंने आपके साथ बहुत ही कम टाइम में आंसर सारे डिस्कस कर लिए हैं। प्लीज़ चेक करके अवश्य बताएं कि आपके कितने आंसर सही हुए हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।